राजस्थान की सियासी सत्ता में इक्यासी विधायकों ने जबरदस्ती इस्तीफा दिया था, ये बात का खुलासा होता नजर आ रहा है। यानी कि किसी के कहने पर इस्तीफा दिया था, उनका कोई इंटेंशन नहीं था इस्तीफा देने का कि विधायकों की मांग थी कि पायलट को मुख्यमंत्री बनाओ या गहलोत को मुख्यमंत्री बनाओ, बल्कि उन्होंने कहा कि हमने दबाव में आकर इस्तीफा दिया था और इस पर अब पायलट गुट काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो चुका है। पायलट गुट ये कहता नजर आ रहा है कि अगर विधायकों ने ज़बरदस्ती इस्तीफा यहाँ पर दिया है, किसी के कहने पर इस्तीफा दिया है, तो कांग्रेस आला कमान को इस बारे में जानकारी सारी होनी चाहिए, उनको जांच करानी चाहिए, उनको एक टीम गठित करनी चाहिए, इसके पीछे के मास्टरमाइंड का खुलासा सबके सामने होना चाहिए कि आखिर वो कौन सा नाम है जिसके कहने पर विधायकों ने इस्तीफा दिया था। दीपेंद्र सिंह शेखावत का ये बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि गहलोत की सरकार गिर जाती अगर इन इस्तीफे को स्वीकार कर लिया जाता। खैर, सरकार तो नहीं गिरेगी क्योंकि इन इस्तीफे को वापस भी कर दिया गया है, लेकिन मुसीबत के बादल अभी छटे नहीं है, मुसीबत के बादल अभी मंडरा रहे हैं क्योंकि आने वाले वक्त में गहलोत की सरकार और ज्यादा मुसीबत में फंसेगी क्योंकि विपक्ष के पास इक्यासी विधायकों का इस्तीफे का मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है। उन्नीस विधायकों के साथ पायलट ने बगावत करी सो करी, लेकिन वो काफी समय पहले करी थी और पायलट ने उसको कवर करने के लिए मेहनत भी जी तोड़ करी और हिमाचल चुनाव के नतीजे भी अपने पक्ष में लाए और गुजरात चुनाव के नतीजे गहलोत की वजह से आप सब जानते हैं क्या रहे। भले गहलोत का नाम उसमें जोड़ा जा रहा है, बाकी मंत्रियों का नाम नहीं सामने आया जा रहा, लेकिन ये बात साफ है कि अगर जांच होती है तो आपको ही पता है कि इसके पीछे का मास्टरमाइंड कौन निकलेगा, ये किसी से भी नहीं छुपा है। लेकिन ये एक कड़वी सच्चाई है कि सभी विधायकों ने मिलकर कोई साजिश नहीं रची थी, बल्कि इसके पीछे का कोई मास्टरमाइंड था। क्या डराया धमकाया गया था उस रात विधायकों को? दीपेंद्र सिंह शेखावत ने साफ कहा कि हम तो मुख्यमंत्री आवास पर जहां पर बैठक होनी थी हम वहां पर इंतजार कर रहे थे, लेकिन इन विधायकों की एक अलग ही दाल खिचड़ी पक रही थी, इन्होंने जाकर इस्तीफा सौंप दिया। जब इस बारे में विधायकों से पूछा गया तो उन्होंने साफ कहा कि हमने मजबूरन इस्तीफा दिया था क्योंकि हमें मजबूर किया गया था, ऐसा सूत्रों का कहना है। लेकिन अगर मल्लिकार्जुन खड़गे जो कि अध्यक्ष है, अगर उनके नेतृत्व में पार्टी के अंदर ऐसी कोई घटना हो रही है या उनके पहले घटी थी सोनिया गांधी के समय में, तो इस जिम्मेदारी सोनिया और खड़गे की बनती है कि इस पर जल्द से जल्द कोई फैसला ले और अपनी राय स्पष्ट करें कि आखिर इक्यासी विधायकों के इस्तीफे का मास्टरमाइंड कौन था। क्योंकि अगर बाई चांस अगर इस्तीफे स्वीकार कर लिए जाते तो चुनाव से एक साल पहले सरकार गिरती नजर आती और इसका जिम्मेवार कौन होता? क्या गहलोत होते, पायलट होते या इक्यासी विधायक होते? कोई भी जिम्मेदार होता, लेकिन कांग्रेस को नुकसान होता, ये आप और हम अच्छे तरीके से जानते हैं। लेकिन इससे देखना बेहद दिलचस्प रहेगा कि आने वाले वक्त में इन इक्यासी विधायकों के खुलासे से कैसे गहलोत और ज्यादा मुसीबत में आएंगे, क्योंकि यही कुछ ऐसे ऐसे बड़े उदाहरण रहेंगे, सबूत रहेंगे जो आने वाले विधानसभा चुनाव में गहलोत को सीएम पद के चेहरे के तौर पर दूर करते नजर आएंगे। लेकिन आपको क्या लगता है, क्या इक्यासी विधायकों को सबके सामने आकर बात रखनी चाहिए कि अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को इस मामले पर कोई कार्रवाई करनी चाहिए? तो अपनी राय कमेंट सेक्शन में जोड़ दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।